मी टू kamal Haasan, एक ही दिल है भैया, कितनी बार जीतोगे। मतलब HINDUSTANI 2 का मैंने ट्रेलर देखा, ट्रेलर देखते ही सबसे पहले पता चलता है इसमें हकीकत है हमारे देश की कि पढ़े लिखे बेरोजगार युवाओं को नौकरी नहीं मिलती, और अगर नौकरी मिलती है तो किस तनख्वाह पर, यानी रियलिटी दर्शाई जाएगी और दिखाया जाएगा कि कैसे हमारे देश में करप्शन हो रहा है पक्का। और मुझे वो वाला डायलॉग सबसे अच्छा लगा कि हम हैं ही क्या, आम आदमी एक बार्किंग डॉग है जिसकी भौंकने से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उसके लिए एक हंटर डॉग चाहिए जो ये सिस्टम सुधार सके। तो सिस्टम सुधारेंगे हमारे हिंदुस्तानी यानी kamal Haasan. Kamal Haasan का जो भेष बदल बदल के रोल है, ओ वाओ, मतलब अभी कल्कि में हमने उनका वो खतरनाक वाला रोल देखा था, कुछ कुछ ऐसा। HINDUSTANI 2 में भी kamal Haasan बहुत ही ग्रोइंग वर्सेटाइल एक्टर है हमारे फ्यूचर के, और कोई हैरानी की बात नहीं होगी कि साउथ के कब नंबर वन एक्टर बन जाएंगे। वही बात करें Rakul Preet, Siddharth और Shankar की, तो उनकी एक्टिंग लाजवाब है। अभी तो हमने सिर्फ ट्रेलर देखा है और मैं किसी भी हालत में मूवी मिस कर नहीं सकता। ट्रेलर उस वक्त आया है जब सरफिरा का ट्रेलर भी आया हुआ है और कल्कि 2898 AD movie खुद ही रिलीज होने वाली है। अगर बात करें ट्रेलर की, तो ट्रेलर देखकर मैं अपना मन बना चुका हूं कि मुझे मूवी देखनी है, लेकिन ट्रेलर को देख के ऐसा लगता है कि हमें स्टोरी साफ साफ बताई जा रही है, जहां पर कुछ छात्रों के साथ बुरा हुआ है, उनको नौकरी नहीं लग रही, किसी छात्र के साथ करप्शन हुआ होगा, उसी पर बदला लेने आएंगे हमारे kamal Haasan हंटिंग डॉग बन के और करप्ट लोगों को चुन चुन के मारेंगे। अब ये तो एक गैस है, लेकिन मूवी इससे बिल्कुल परे भी हो सकती है, वो तो हमें देखने के बाद ही पता लगने वाला है। तो फिल्म में जंग है ईमानदारी वर्सेस बेईमानी की, जहां पर हमें ट्रेलर में दिखता है कि एक लड़की सुसाइड कर लेती है, शायद उसके बाद ही आग भड़की है और सरकार उनकी सुनेगी नहीं, क्योंकि सरकार तो हमेशा से करप्ट लोगों की रही है। वहीं किसी खास काम के लिए सेनापति को बुलाया गया है, जिसके बहुत विलेन पुलिस के भी करियर का वो अधूरा केस रहता है, और सेनापति अब संन्यास ले चुके हैं और अब नए काम के लिए तैयार हो रहे हैं, जहां पर वो हिमालय में बसे हुए हैं, यानी हमारे kamal Haasan. अगर मैं इस ट्रेलर को रेट करूं तो मैं इसे 5 में से 4.5 स्टार देना चाहूंगा, और ये थोड़ा गब्बर is back वाली फीलिंग दे रहा है, और ऐसे ही बैक में बहुत सारी मूवीज बन चुकी है। आपको रवि तेजा की एक मूवी याद होगी जिसमें भी कुछ ऐसा ऐसा कॉन्सेप्ट है। अपनी जिंदगी में एंटरटेनमेंट का मसाला डालने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए film masala को।